हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Jobs Humsafar पे। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो काफ़ी शानदार रहने वाला है। आज डिस्कस करेंगे बीपीएससी चौंसठवीं का जो interview है उसके प्रश्न को। जी हाँ फ्रेंड्स, कई कैंडिडेट का interview हो चुका है, तो उन्हीं के द्वारा जो क्वेश्चंस भेजे गए हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो जो कैंडिडेट का आगे आने वाले दिनों में interview है तो आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, देख सकते हैं कि कौन से सेक्शन से कितने प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और यह वीडियो उन अभ्यर्थियों के लिए भी इंपॉर्टेंट है जो बीपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को अपने देव वाक से, चलो ग्रामीण प्रशासन में। साथ ही साथ फ्रेंड्स, यह सौ परसेंट रियल क्वेश्चंस होंगे जो कैंडिडेट के द्वारा भेजा गया है। तो चलिए at the end of this video मैं आपको इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को subscribe कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, यह जो interview हुआ है वह एक दिसंबर को हुआ था, ठीक है। चलिए, तो पहला प्रश्न जो पूछा गया कि ग्रेजुएशन आपने कब किया, पहला प्रश्न है, ठीक है फ्रेंड्स। दूसरा है अभी क्या कर रहे हैं, तो उन्होंने बताया कि अभी वो क्या कर रहे हैं, ऐसे वो वेटनरी डॉक्टर थे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न आता है कि आप वेटनरी डॉक्टर हैं तो आपका पे पे स्केल यानी कि ग्रेड पे आपका कितना है। इसके बाद उन्होंने जो चेयरमैन साहब हैं उन्होंने पूछा कि आप तो एक डॉक्टर हैं तो आप प्रशासन में फिर क्यों आना चाहते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जो उनका पांचवा क्वेश्चन है कि यह सरकार के पैसे की बर्बादी नहीं है। देखिए कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट है पहले तो उनको डॉक्टर बनाने में खर्च किया, जैसा कि आपको पता है कि जो फ़ी लगती है डॉक्टर की उससे कई गुना ज़्यादा फ़ी एक्चुअल में खर्च होती है गवर्नमेंट की, तो गवर्नमेंट उस पर सब्सिडी देती है, तो कहीं ना कहीं ये गवर्नमेंट का पैसा बर्बाद हुआ। तो एक तरफ तो आप डॉक्टर हैं, वेटरनरी डॉक्टर हैं, दूसरी तरफ आप जॉब ज्वाइन कर रहे हैं, प्रशासन में आना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं पैसे की तो बर्बादी हुई। तो इसका उन्होंने जवाब दिया, आप अपने अनुसार इसका जवाब आप लिख लीजिएगा। नेक्स्ट है पोस्टिंग कहाँ है, कि आप जॉब करते हैं तो आपका पोस्टिंग कहाँ है। नेक्स्ट है ऑप्शनल सब्जेक्ट क्या है, तो उन्होंने बताया कि ज्योग्राफी। तो उन्होंने सोचा, उन्होंने बोला कि वेटनरी साइंस को छोड़कर के आप ज्योग्राफी लिए, ऐसा क्यों? तो इस, इसका भी उत्तर यदि आप भी ऐसा किए हैं कि जॉब कहीं और कर रहे हैं या फिर ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट कुछ और है और आपने ऑप्शनल कुछ और लिया है, तो इसका जवाब आप अपने अनुसार अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट के अनुसार आप है जो दे सकते हैं। नेक्स्ट टाइम जोन क्या है। जब जैसे ही उन्होंने कहा कि ज्योग्राफी ऑप्शनल है तो अब ज्योग्राफी से क्वेश्चन स्टार्ट होता है। टाइम जोन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टाइम जोन भारत और रसिया में कितना है, यानी भारत में कितने टाइम जोन है और रसिया में कितने टाइम जोन है। नेक्स्ट है कि भारत में एक ही टाइम जोन क्यों है, तो उन्होंने बताया कि कहीं ना कहीं जो प्रशासनिक दिक्कत ना आए इसके लिए ऐसा किया गया है। तो फिर उन्होंने पूछा कि टाइम जोन बढ़ाने से प्रशासनिक दिक्कत क्या है, आखिर आप प्रशासनिक दिक्कत बोल रहे हैं तो प्रशासनिक दिक्कत क्या है, ठीक है फ्रेंड्स। फिर उन्होंने नेक्स्ट प्रश्न पूछा कि भारत नेपाल विवाद क्या है। जब आप ज्योग्राफी ऑप्शनल के हो तो इस तरह के प्रश्न स्वाभाविक हैं और ये प्रश्न का जवाब आपको जानना बेहद जरूरी है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है लिपुलेख काला पानी कहाँ है, काफ़ी चर्चित था, हॉट टॉपिक था, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत को लिपुलेख में रोड बनाने से क्या फ़ायदा हुआ। जैसे लिपुलेख का जो रोड बना है तो उससे भारत को क्या फ़ायदा हुआ, जैसे कैलाश मानसरोवर जाना आसान हो गया है। तो उन्होंने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि कैलाश रेंज कहाँ है, ठीक है। देख रहे हैं क्वेश्चंस का लिंक बन रहा है, यानी एक क्वेश्चन से कई क्वेश्चंस लगातार बनते जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने पूछा कि आप इलाज खुद से करते हैं या फिर दूसरे से करवाते हैं, एज ए वेटनरी डॉक्टर थे तो उनसे यह पूछा गया। नेक्स्ट है उन्होंने एक टेक्निकल क्वेश्चन पूछा, एच एस बी क्यू बीमारी का टीकाकरण जो कि पशुओं से रिलेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने पूछा कि बी क्यू का कारण क्या है, सबसे अधिक कौन सी बीमारी मिलती है, जानवर में सबसे अधिक कौन सी बीमारी मिलती है, उन्होंने प्रश्न था। महीने में कितने जानवर का इलाज करते हैं। देखिए मतलब कि जॉब से रिलेटेड जो बेसिक प्रश्न है वो प्रश्न पूछे जा रहे हैं। बस यहाँ पे देखिए ज्योग्राफी उनका ऑप्शनल था तो बस तीन से चार क्वेश्चन ज्योग्राफी ऑप्शनल का हुआ, बाकी जॉब से रिलेटेड प्रश्न पर इनका interview पूरा घूम जाता है, ठीक है। तो ये टोटली आप पर डिपेंड करता है कि आप अपना interview कैसे मोड़ते हैं, ठीक है। तो इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट देखिए कि भारत में लाइव स्टॉक की स्थिति बताएं, यानी कि एज ए वेटनरी डॉक्टर थे, पशुओं के तो खुद डॉक्टर थे, तो बताइए कि भारत में लाइव स्टॉक की स्थिति क्या है। इसके बाद सबसे अधिक गाय कहाँ मिलती है। फिर उन्होंने पूछा कि ब्राज़ील में सबसे अधिक गाय क्यों है और डेनमार्क में सबसे कम गाय की संख्या क्यों है, कारण बताइए। नेक्स्ट था चारा घोटाला के बारे में बताइए। देखिए पशुओं से रिलेटेड घोटाला था चारा घोटाला, तो ये प्रश्न पूछा गया, यानी इंटर रिलेटेड प्रश्न है। नेक्स्ट है सुर्रा बीमारी के बारे में बताइए, यानी पूरी तरह से टेक्निकल interview उनके जॉब से रिलेटेड। नेक्स्ट है फ्रेंड्स यहाँ पे भी टेक्निकल प्रश्न ही है, सूरा का लक्षण बताएं, सूरा का इलाज कैसे करते हैं। उन्होंने काम का interview काफ़ी अच्छा हुआ, तो लास्ट में मेंबर साहब बोलते हैं और जो अदर मेंबर्स हैं कि इतना अच्छा नॉलेज है वेटनरी के बारे में, फिर आप जॉब क्यों छोड़ना चाहते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर से उन्होंने प्रश्न रिपीट किया कि आप पर सरकार का खर्चा सत्रह लाख है, फिर क्यों छोड़ना चाहते हैं, यानी गवर्नमेंट आप पर सत्रह लाख रुपए खर्च किया है और उसके बाद आपने वेटनरी डॉक्टर गवर्नमेंट आपको बनाई और फिर आप इस प्रोफेशन को छोड़ करके प्रशासन में आना चाहते हैं, ऐसा क्यों है? तो यदि आप भी जॉब करते हैं तो आपको इस तरह के प्रश्न देख करके जाना है। जॉब से रिलेटेड सारे प्रश्न, सारे फैक्ट देख रहे हैं कितने छोटे छोटे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो छोटे छोटे प्रश्न को आपको भी क्लियर कर लेने हैं और साथ ही साथ ऑप्शनल सब्जेक्ट से प्रश्न तो होंगे ही होंगे। तो यही था, लगभग चौंतीस प्रश्न पूछे गए और ये interview चला लगभग बीस मिनट, अट्ठारह से बीस मिनट तक ये interview चला और इनका interview काफ़ी अच्छा हुआ क्योंकि जो सारे प्रश्न पूछे गए उनके प्रोफेशन से पूछे गए और उनके प्रोफेशन से पूछे गए तो स्वाभाविक सी बात है कि जवाब तो पॉजिटिव ही आएगा। तो चलिए आज का तो मैंने एक interview के क्वेश्चंस को आपके समक्ष रख दिया। अब मैं नेक्स्ट सीरीज भी इसका लाने वाला हूँ। तो चलिए तब तक bye, thanks for watching this video. जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।